वेलकॉम स्टूटेट लिशीद खेपीशा हो फॉक थेला मुने पड़िक गौडिक गॉडिक स्टेट का अर्था। आज हम देखें के के कवारिट की केर्शन को सॉल्ब करना साबुला से हैं सबसे मेरे हमें फामुला पता होना चाहिए। सब्सक्राइब करने के लिए फार्मूला है वो हता है x equal to minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a बास सब्सक्राइब क्या होता है x equal to minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a ना हम फर्सक्राइब करते हैं हमारे पास क्या है x square minus 3x plus 2 equal to 0 फस्ता बाल हम इसे compare करें किस से compare करेंगे comparing this equation with ax square plus bx plus c equal to 0 यहां x square के साथ यह है x square के साथ बंग है तो equal to कितना होगा हमारा बंग bx के साथ x के साथ b यह x के साथ minus 3 तो b कितना होगा हमारा minus 3 और C equal to root का होगया 2 लॉर लॉर वा उजिग फामुला X equal to क्या होगा मारा minus B plus minus B square minus 4AC upon 2A तो X equal to क्या होगा minus minus 3 plus minus under root minus 3 का होगा square minus 4 A1 और आपका सी 2 अपो हम 2 8 2 into 1 Now x equal to minus minus क्या होगा plus 3 plus 3 plus minus 3 पेस्पर गिता हो अटो 3 3 जा गरिवोड 9 4 2 जा 8 क्या minus 8 अपो हम 2 बंदा 2 Now x equal to 3 plus minus 9 minus 8 कितना होगा 1 upon 2 x equal to कितना होगा 3 plus minus 1 upon 2 चुकि root 1 कितना होगा 1 होगा अब क्या करेंगे हम taking positive sign कौन सा sign लेंगे हम positive sign लेंगे अगर हम positive sign लेंगे x equal to कितना होगा 3 plus 1 upon 2 that means 4 upon 2 इसका उतला पितना होगा 2 2 जा 4 हम negative sign लेंगे taking minus sign तो जैसे ही हम minus sign लेंगे तो क्या आएगा x equal to 3 minus 1 upon 2 that means 2 upon 2 equal to 1 तो यहां पे हमारे roots निकलेंगे क्या निकले? 2 and 1 इस तरह इसमें हमारा question स्वाज होगा आपको स्वाज होगा है आगे होता है हम अग्ला question लोग करते है इसको मैं रपकर देता हूँ अग्ला जो question है विद्कुल हम इसी करीशे से स्वाज़ करेंगे फामुला हम यही apply करेंगे फामुला याद रखना पड़ेगा क्या होता है फिर से देखे लिए minus B plus minus under root B square minus 4 AC upon 2 A हम इस हमारे पाद लो second question है वो मैंने लिखा होगा है x square minus 3x minus 1 equal to 0 फिर से टाम पर देखेंगे A x square plus B x plus C equal to 0 से तो हमें A equal to कितना मिला 1 B के प्लेस पे कितना मिला minus 3 और C दिकना मिला minus 1 फिर से लिखेंगे तो कितना होगे है minus minus 3 plus minus under root minus 3 के square minus 4 A कितना है 1 और C कितना minus 1 अपोन 2 into 1 now x minus minus plus तहीं का होगे plus 3 plus minus under root 3 3 दे कितना होगा अच्छो 9 4 बंजा 4 अब 2 बंजा यहां हम देखेंगे x equal to यह कितना होगे 3 plus minus 9 plus 4 कितना होगा 13 upon 2 यह हमारे दोना आसार हो जाएंगे यह तौनों रूट्स हो जाएंगे इसी तरी के से हम तीसरा कोशन भी देख सकते हैं करने का तरीका वहीं रहें साथ सिर्फ यह फामूला है हमें A B C की वैल्व को कहा करना है पता करना है जैसे यह फामूलें रपूट कर लेते हैं तो पुशन आसारी से अपने रास्ते आता रहता है बिनआ मैनत के तो वच्छों कुछ नहीं दो है इसका आठ अध सब्सक्राइब करने से जिसको समझ में आता है उसको धीर दीर आसनी से समझ में आने लगता है को प्रती सिसका है और अगरा तो इस टाफिक के लिए रहें आप मुझे लेक्र कराएं को सब्सक्राइब उस टॉपर कि नाओं यहां पिडिसलों आपर सोशन आगया 2x square plus x minus 6 equal to 0, a equal, यहांपे compare गना है, ax square plus bx plus c, तो a equal to कितना होगा, 2, b equal to कितना होगा यह अच्छो, 1, और c equal to कितना होगा, minus 6, वह फिर से वही प्रोसेश हैं हमारा, x equal to क्या होगा, minus, bgmx में minus 1, plus minus, यह क्या होगा हमारा 1 का square, minus 4, a कितना है 2, और c आपना है 2, और c आपना minus 6, into 2, 2 into 2, now x equal to minus 1, यह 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 लिए, plus minus 1, 1 का square करेंगे, 1 का square 1 होता है, 2 का square 4 होता है, 3 के square 3 होता है, square क्या होता है, उसी नमबर का, उसी नमबर के ज़्या आप मुल्टिप्लाय कर देते हैं, आपको square में जाता है, आसन सा काम है, तो 1 into 1, 1 होता है, इसलिए 1 का square क्या होगा और यहां मैंटिप्लाइए करना है माइनस माइनस क्या होता है तो जा एट एट सिस्ट जा पूटी एट यहां मैं देखेंगे फोर्टी एट और टू जा कितना हो यह चो और नाव एक सपीन टू माइनस बन पिलस माइनस 49 4 आहां सेनल सेनल कितना होगा से डिन फिर समय फॉट घरा अपोर्ट किरा एक बात पॉइटिफ उनले रहा है टेकिवू ऑदिव साइन जैसे यह एक इसको कुसे हम काट सकते हैं यह हो जाएगा अपना 3 upon 2 अगर हम रिगिटिव साइन लेगे तो टेकिंग माइनस साइन जैसे हम टेकिंग माइनस साइन लेगे तो माइनस 1 माइनस 7 upon 4 माइनस माइनस प्लस होता है तो 1 प्लस 7 कितना होगा एक तो 1 प्लस 7 8 होगा तो इसको कितना हो गया माइनस 2 हमें असानी से जो है आंसर का